हलो, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ हकलाने का इलाज सम्मोन उप्चार से मेरे कई पहले वीडियो में मैंने बताया कि हकला ना जो है स्टटरिंग या स्टैमरिंग यह एक मानसिक बिमारी है, टेंशन के वज़े से यह बिमारी आती है, स्ट्रेस, चिन्ता, टेंशन या ऐसे कोई घटना हुई कि जिसमें वो एकदम व्यक्ति बच्चा दब गया और बहुत उसको मेंटल शॉक बैठ गया, तो उसमें वो हकलाना चलू कर देता है, और वो धिरे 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 बढ़ते जाता है, और जतना ज़्यादा उसके उपर प्रेशर आएंगा बच्चे के उपर, psychological pressure, मतलब काम करने का pressure, या बहुत मतलब गुसा करने वाले पिताजी होंगे, उनका pressure, या मार पड़ रही है पिताजी से, उसके वज़ए से, मतलब ये हकलाने का जो problem है, इसमें काफी सारी जो patients हमारे दिखते है न, उसमें ये दिखता है कि घर में ऐसा कोई तो भी बहुत ही aggressive, या dominant वेक्ति रहता है, मतलब वो पिता जे होंगे, या डादा जे होंगे, ऐसा कोई तो भी वेक्ति घर में रहता है, कि जिसके वज़ए कैसे हकलाना ये शुरू कर देता है बच्चा, तो इसमें मैंने बताया कि ये जो हकलाने का problem है, इसमें मुह में कुछ problem नहीं है, ना गाल में problem है, ना गले में problem है, problem यहाँ है, दिमाग में, tension है, उसकी वज़ए से होता है, ये लोग अकेले में अच्छी बात्चित कर सकते ह अकेले में अच्छा काना का सकते है, एक बार शुरू कर दिया काम, मतलब बोलना शुरू कर दिया, तो अच्छा बोल लेते है, मगर बीच-बीच में फिर हकलाते है या फिर शुरू करने के समय ही हकलाते है, इसके उपर hypnotism, सम्मोहन उपचार बहुती प्रभावी उपचार है, सम्मोहन उपचार में हम क्या करते है, कि हम उसको सम्मोहन कैसा करना ही सिखाते है, सम्मोहन कैसे करना, सम्मोहन के लिए आराम कुरसी के उपर बैठना या लेटना, या साधी कुरसी भी चलती है, दिवाल पीछे होना, और अपना सिर जो है दिवाल को पीछे टिकाना, ए रिलाक्स बैठने के बाद में वो प्रसंग वो घटना सामने लाना कि जहां वो बच्चा हख लाता है तो कौनसे कौनसे ऐसी प्रसंग है कौनसे कौनसे ऐसी घटना है कि जहां वो हख लाता है वो सामने लाने का है तो पहले संवहन का पूरा सेशन करना पड़ता है उसके लिए तो पहले रिलेक्स होगए कुरसी पे बैठे क्रिफ़ें रिलाक्स हो गए । रिलेक्स होगए पेट कमर हैं रिलेक्स है पूरा बदन है और फिर से से दस्तागिंती करना जैसी जिन्ती बढ़ते जाएंगी वैसा जैसा मैं रिलाक्स हो रहा हूं ऐसा बोलना और पूरा रिलाक्स होने के बाद में फिर आखु के सामने चित्र लाना कलपना चित्र लाइव, कैसा कि मैं लोगों से बात्चित कर रहा हूं, अधिकारी से बात्चित कर रहा हूं, पिता जैसे बात्चित कर रहा हूं, बड़े लोगों से बात्चित कर रहा हूं, और एक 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 शब्द शान्ती से बोल रहा हूं, लोग मेरा सुनके बहुत प्रभाविट हुए, उन्हों को भी मुझे मैंने जो बोला उसको आँ बोला और मैं मेरा पूरा उनके सामने रखा और उन्हें उस को हाँ बोला ऐसा कोई भी मतलब situation लेना घटना लेना बात्शित करने की और लोगों के सामने जा civilly करना कर ρा यह कल पना कर जाना बार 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 ऐसा करते हो घर में बैठे बैठे प्रसंग वो कल्पना घटना वह कौंसी की जहां अक्लाते हो बैठे कहा हो घर में बैठे और बार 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 इस अपका समय आएंगा ना बार किसी के साथ में बात्चीत करने का तो वहां एकदम शान्ती से आप बात्चीत करेंगे और वैसा ही मैं बोलता हूं कि जैसा घर में खुद के ऊपर संपन महुन उप्चार करना और हकला ने की प्रेटिस मतलब जो है कि हकलानी की मैं मालब वो situation में मैं शान्ती से बोल रहा हूं, आराम से, आत्मविश्वास से बोल रहा हूं, ऐसी practice करना, और actually जब आप बोलते हो, actually, लोगों के साथ में जब आप बोलते हो, तभी भी कैसे relax रहने का है, एकदम relax रहे के, ये पूरा जो हिस्सा है, ये पूरा relax करके, शान्ती से आप एक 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 शब्द बोलते हैं, ऐसा actually करना, मतलब वास्तो में भी ऐसा करना, और दुसरा घर में बैटे बैटे, कलपना शक्ती में भी ऐसा करना, ताकि बार बार जबाब करते हैं, एक हजार बार जबाब करेंगे न, मैं आपको guarantee से बोलता हूं, आप अब अच्छे हो करता है, और एक बार subconscious mind के उपर असर करता है, और एक बार subconscious mind के उपर असर हो गया न, तो naturally subconscious mind अपने पूरे बदन को वही से order देंगा, subconscious mind पूरे यह जो हिस्सा है न, यह जो tight हो जाता है, हट लाने के समय ऐसा, तो यह पूरा tight हो जाता है, उसको relax होने के order देंगा, और उससे तो वैसा आदमी अच्छे से बात कर सकेंगा जाम हो जाता है तो वह सम्मोन के अवस्ता में उसको रिलाक्स करके प्रैक्टिस करेंगे तो उनका जीवन अच्छा हो जाएंगा अच्छा वो जीएंगे और उनको जो एक क्वालिटी लाइफ चाहिए उच्छतम दर्जा जीने का वो भी उनको मिलेगा और वो काफी अच्छी पोजिशन भी हासिल कर सकेंगे तो ये वीडियो उनको शेयर करो सभी लोगों को जिनको ये प्राब्लम है या आपको जो भी व्यक्ति मालूम है उनको ये इ लोगों को सिक्षा दे रहें लोगों को एडूकेशन कर रहें तभी काफी सारे बच्चे मेरे पास में आ जाते हैं और ये समस्या लेकर परिट्चि को अपल रेंटिख करो बोटे कि मेरे बच्चे को समस्या है और आब यह बताओ क्या स्केट तो उसका इलाज करके बत्चर हो जाते हैं अच्छे जीवन जीते हैं तो ये यूट्यूब पे लाइक करो शेर करो लोगों को बताओ थैंक्यू गरी मच्छ